जय माँ लक्ष्मी। आज हम जानेंगे शुक्रवार का वैभव लक्ष्मी व्रत करने का नियम, विधि, महत्व एवं वैभव लक्ष्मी व्रत कथा। तो माँ लक्ष्मी को धन वैभव की देवी कहा जाता है, ये तो सभी जानते हैं। देवी लक्ष्मी के कई रूप हैं। माँ लक्ष्मी को कोई धन लक्ष्मी तो कोई वैभव लक्ष्मी तो कोई गज लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी आदि अनेकों नाम से जानते हैं। माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए व्यक्ति अपने मनोरथ के अनुसार देवी की आराधना करता है। धन की अधिष्ठात्री देवी को प्रसन्न करने के लिए वैभव लक्ष्मी का व्रत करना उत्तम फलदायी माना गया है। मान्यता है कि जिस घर में वैभव लक्ष्मी की पूजा होती है वहाँ सुख संपत्ति का वास होता है और घर धन धान्य से भर जाता है। तो आइए हम ये जानते हैं कि वैभव लक्ष्मी का व्रत कब और कैसे करना चाहिए, इसके क्या नियम हैं। वैभव लक्ष्मी व्रत को शुक्रवार से शुरू करना चाहिए। जिस दिन से व्रत की शुरुआत करें उस दिन 11 या 21 शुक्रवार के व्रत का संकल्प लें और उसके बाद उसका उद्यापन करें। वैभव लक्ष्मी का व्रत कैसे करना चाहिए? शुक्रवार के दिन सुबह स्नान करके साफ स्वच्छ धुले हुए वस्त्र पहनें और व्रत का संकल्प लें। लाल या सफ़ेद रंग के कपड़े पहनना ज़्यादा अच्छा होता है। पूरे दिन आप फलाहार करके भी यह व्रत रख सकते हैं या निराहार भी रख सकते हैं। एक टाइम शाम के समय भोजन कर सकते हैं। शुक्रवार को शाम को दोबारा स्नान करने के बाद पूर्व दिशा में चौकी पर लाल कपड़ा बिछाएं। इस पर माँ लक्ष्मी की प्रतिमा या मूर्ति और श्री यंत्र स्थापित करें, क्योंकि श्री यंत्र माँ लक्ष्मी का अत्यधिक प्रिय है। वैभव लक्ष्मी की तस्वीर के सामने मुट्ठी भर चावल का ढेर लगाएं और उस पर जल से भरा हुआ तांबे का कलश स्थापित करें। कलश के ऊपर एक कटोरी में चांदी के सिक्के या कोई सोने या चांदी का आभूषण रख दें। रोली, मौली, सिंदूर, फूल, फल, चावल की खीर आदि माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। पूजा के बाद वैभव लक्ष्मी कथा का पाठ अवश्य करें। आप पाठ नहीं कर सकते, श्रवण कर लीजिए। वैभव लक्ष्मी मंत्र का यथाशक्ति जप करें और अंत में देवी लक्ष्मी की आरती कर दें। शाम को पूजा के बाद अन्न ग्रहण कर सकते हैं। वैभव लक्ष्मी का ये प्रिय मंत्र है, या रक्ताम्बुजवासिनी विलासिनी चंडाशु तेजस्विनी, या रक्तारुधिरांबरा हरिसखी, या श्री मनोलादिनी, या रत्नाकर मंथनात् प्रगटिता विष्णुष्वया गेहिनी सा मां पातु मनोरमा भगवती लक्ष्मीश्च पद्मावती। यह मंत्र वैभव लक्ष्मी व्रत की कथा की जो बुक आती है उसमें भी आपको मिल जाएगा। वैभव लक्ष्मी व्रत के कुछ नियम हैं। व्रत का पारण माँ लक्ष्मी की प्रसाद में चढ़ाई हुई खीर से करें, यानी जब आप व्रत खोलते हैं शाम को तो पहले प्रसाद में से थोड़ी सी खीर खाएं, उसके बाद ही भोजन करें। इस दिन खट्टी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। वैभव लक्ष्मी के व्रत में श्रीयंत्र की पूजा अवश्य करें। इस तरह से आगे हम सुनाते हैं वैभव लक्ष्मी व्रत की कथा। एक समय की बात है, एक परिवार था, उसमें शीला और शीला का पति दोनों पति पत्नी रहते थे। शहर में और भी बहुत सारे लोग रहते थे। सभी अपने अपने कार्यों में व्यस्त रहते थे। किसी को किसी से कोई मतलब नहीं था। भजन कीर्तन, भक्ति भाव, दया माया, परोपकार जैसे संस्कारों का अभाव हो चुका था। शहर में बहुत बुराइयां थीं, लेकिन इन्हीं सब के बीच शीला और उसका पति दोनों धार्मिक प्रवृत्ति के थे। पूजा पाठ आदि में बहुत आस्था रखते थे। शीला संतोष स्वभाव वाली स्त्री थी और उसका पति विवेकी और सुशील था। वो कभी किसी की बुराई नहीं करते थे और भगवान का भजन करने में समय व्यतीत कर रहे थे। देखते ही देखते समय बदल गया। शीला के पति की अच्छी संगति बुरी में बदल गई। अब वह जल्द से जल्द करोड़पति बनने के ख्वाब देखने लगा, इसलिए वह गलत रास्ते पर चल पड़ा। इसके फलस्वरूप उसकी हालत भिखारी जैसी हो गई। शराब, जुआ, रेस, चरस, गांजा आदि बुरी आदतों में शीला का पति बहुत बुरी तरह से फंस गया था। दोस्तों के साथ शराब पीने की लत लग गई थी और जो भी अपने पास पूंजी थी वो जुए में गंवा दी। इस बात से बेहद चिंतित रहने लगी शीला, लेकिन उसे भगवान पर भरोसा था। वह अपना अधिकांश समय प्रभु भक्ति में बिताने लगी। अचानक एक दिन दोपहर को उनके द्वार पर किसी ने दस्तक दी। शीला ने द्वार खोला तो देखा कि एक सामने माँ जी खड़ी हैं। उसके चेहरे पर अलौकिक तेज दिखाई दे रहा था। उनकी आंखों में मानो अमृत बह रहा हो। भव्य चेहरा और करुणा और प्यार से छलक रहा था। उनको देखते ही शीला के मन को शांति महसूस हुई और उसके रोम रोम में आनंदमय हो उठा। शीला उस माँ जी को आदर के साथ घर ले आई। घर में बिठाने के लिए कुछ भी नहीं था, अतः शीला ने एक फटी हुई चादर पर उनको बिठाया।
माँ जी बोली, क्यों शीला, मुझे पहचाना नहीं? हर शुक्रवार को लक्ष्मी जी के मंदिर में भजन कीर्तन के समय में भी वहाँ आती हूँ। इसके बावजूद शीला कुछ भी नहीं समझ पा रही थी। वो बोली, माँ मैंने आपको नहीं पहचाना। फिर माँ जी बोली, तुम बहुत दिनों से मंदिर नहीं आई, इसलिए मैं तुम्हें देखने चली आई। माँ जी के प्रेम भरे शब्दों से शीला का हृदय पिघल गया। उसकी आंखों में आंसू आ गए और वह बिलख बिलख कर रोने लगी। माँ जी ने कहा, बेटी, सुख और दुख तो धूप और छांव जैसे होते हैं। धैर्य रखो बेटी, मुझे तेरी सारी परेशानी बता। माँ जी के व्यवहार से शीला को काफ़ी संबल मिला और सुख की आस में उसने माँ जी को अपनी सारी कहानी सुनाई। माँ जी के व्यवहार से शीला को काफ़ी सुकून मिला और उसने माँ जी को सब कुछ बता दिया किस तरह से उसके पति को गंदी लत लग चुकी है। शीला के बताने पर माँ जी ने उसे व्रत की सारी विधि बताई कि तुम शुक्रवार का व्रत करो। माँ जी ने कहा, बेटी, माँ लक्ष्मी जी का यह व्रत बहुत सरल है। उसे वरद लक्ष्मी या वैभव लक्ष्मी व्रत भी कहा जाता है। यह व्रत करने वाले की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। वह सुख, संपत्ति और यश प्राप्त करता है। शीला ये सुनकर आनंदित हो गई थी, भाव विभोर हो गई। शीला ने संकल्प करके आंखें खोली तो सामने कोई ना था। वह सोच में पड़ गई कि माँ जी कहाँ गई। शीला को तत्काल ये समझने में देर नहीं लगी कि माँ जी कोई और नहीं, साक्षात माँ लक्ष्मी जी का ही रूप थी। क्योंकि शीला बहुत भक्ति भावना से ओतप्रोत थी, इसलिए माँ लक्ष्मी उसे राह दिखाने के लिए आई थी। दूसरे ही दिन शुक्रवार था। सुबह स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहनकर शीला ने माँ जी द्वारा बताई विधि से पूरे मन से व्रत किया। आखिरी में प्रसाद वितरण हुआ। ये प्रसाद पहले उसने अपने पति को खिलाया। प्रसाद खाते ही पति के स्वभाव में फर्क पड़ गया। उस दिन उसने शीला को मारा नहीं, सताया भी नहीं। शीला को बहुत आनंद हुआ। उसके मन में वैभव लक्ष्मी व्रत के प्रति और श्रद्धा बढ़ गई। शीला ने पूर्ण श्रद्धा भक्ति से 21 शुक्रवार तक वैभव लक्ष्मी व्रत किया। 21वें शुक्रवार को माँ जी के कहे मुताबिक उद्यापन विधि करके 7 स्त्रियों को वैभव लक्ष्मी व्रत की 7 पुस्तकें उपहार में दी। फिर माता जी के धन लक्ष्मी स्वरूप की छवि को वंदन करके भाव से मन ही मन प्रार्थना करने लगी, हे माँ धनलक्ष्मी, मैंने आपका वैभव लक्ष्मी व्रत करके जो मन्नत मानी थी उसको आज पूर्ण किया है। हे माँ, मेरी हर विपत्ति दूर करो, हमारा सबका कल्याण करो। जिसे संतान ना हो उसे संतान देना, सौभाग्यवती स्त्री का सौभाग्य अखंड रखना और कुंवारी लड़की को मनभावन पति देना। जो आपका ये चमत्कारी वैभव लक्ष्मी व्रत करे उनकी सब विपत्ति दूर करना माँ, सभी को सुखी करना। हे माँ, आपकी महिमा अपार है, अपरंपार है।
ऐसा बोलकर लक्ष्मी जी के धन लक्ष्मी स्वरूप की छवि को प्रणाम किया। व्रत के प्रभाव से शीला का पति अच्छा आदमी बन गया और कड़ी मेहनत करके व्यवसाय करने लगा। उसने तुरंत शीला के गिरवी रखे गहने छुड़वा लिए। घर में धन की बाढ़ सी आ गई। घर में पहले जैसी सुख शांति छा गई। वैभव लक्ष्मी व्रत का प्रभाव देखकर मोहल्ले की दूसरी स्त्रियां भी विधिपूर्वक वैभव लक्ष्मी व्रत करने लगी। इस तरह से यही वैभव लक्ष्मी व्रत का कथा है। वैभव लक्ष्मी व्रत की उद्यापन विधि 7 या 11 या 21 सोमवार शुक्रवार करने की मन्नत मांगी हो उतने करो। उसके बाद शुक्रवार तक ये व्रत पूरी श्रद्धा और भावना के साथ करना चाहिए और आखिरी शुक्रवार को इसका शास्त्रीय विधि के अनुसार उद्यापन करना चाहिए। आखिरी शुक्रवार को प्रसाद के लिए खीर बनानी चाहिए। जिस प्रकार हर शुक्रवार को हम पूजन करते हैं वैसे ही पूजन करना चाहिए। पूजन के बाद माँ के सामने एक श्रीफल फोड़ें। फिर कम से कम 7 कुंवारी कन्याओं या सौभाग्यशाली स्त्रियों को कुमकुम का तिलक लगाकर माँ वैभव लक्ष्मी की कथा की पुस्तक की एक एक प्रति उपहार में दें और खीर का प्रसाद दें। इसके बाद माँ लक्ष्मी जी को श्रद्धा सहित प्रणाम करें। फिर माँ के धन लक्ष्मी स्वरूप की छवि को वंदन करके भाव से मन ही मन प्रार्थना करें, हे माँ धन लक्ष्मी, मैंने आपका वैभव लक्ष्मी व्रत करने की जो मन्नत मानी थी वह आज पूर्ण किया है। सो माँ हमारी सभी मनोकामना पूर्ण करें।